नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आग बात करूंगा हमारे दो स्ब्सक्राइबेन ने कमेंट खिया है और वो कमेंट उनका सेम यह हें वह एक मेदिसीन के बारे में जानना चाते हैं उसका नाम है पाइमोल लिव थान्त यह पाइस के अंदर जो है इस रेमेडी को यूज किया जाता है या फिर इस दवाई को यूज किया जाता है आईरवेदिक दवाई है तो वो यह जानना चाहते हैं कि यह क्या चीज होती है और कैसे काम करती हैं तो उसके बरह मैं बताना चाहूंगा आपको तो दोस्तों मैंने यह स्टार्ट की अभी नहीं उसमें आपको मेडिसन जितनी भी होते हैं चाहे वो अंग्रेजी दवाईयां हो या फिर आयरेजी दवाईयां हो मलदार से दिलेटर जितनी भी दवाईयां होती हैं उनका रिव्यू करने वादा हूं और वो किस तरह से काम करती हैं तो अगर आप वीडियो पसंद आते हैं तो निचे कमेंट जुरू करिए येस लिख के चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैं आपको कुछ स पहले से लिए अब हुगा अब ही बात करता ह mortality हूं पाइमॉल लिवोकॉल्स क्या होता है। है लेकित दोस्तों पाइमॉल लिवोकॉल एक अईरुवेदिक दवई येदे हैं ये दवब्य ह definati Indianstes जो महराश्ट में है वो जो है यह बनाती है इस कम्पनी को जो है 2018 में बैस्ट मेडिसिन के आउड स्टाटुप का वाज भी जो है अच्छी कम्पनी हैं बात करता हूं दोस्तों कि यह लिवोकॉन और पैमॉल है यह क्या चीज है देखर दोस्तों Livocone और Pymol यह दोनों अलग-अलग medicine है दो अलग डबे में आपके medicine आती है दोनों के ही जो अलग-अलग काम होते हैं लेकिन basically मैं अगर आपको बता हूँ जो यह capsule की form में आती हैं और इसके capsule के अंदर जो है बहुत सवारी जड़ी-बूट्य होती हैं उनका extract जो इसके अंदर मिलाया होता है जो आगे जाके आपके मलदवार के रोग होती है उनको जो है ठीक करती है तो दोस्तों बात करो के काम कैसे करती है तो दीखे दोस्तों यह जो मेडिसीन है यह जो है आपके दर्द को रिड्यूस करने में काफी अच्छी माने गई है अगर आपको पाइस के कारण बहुत ज्यादा तेज दर्द होता है या फिर जो है फिशर के कारण जो है आपको बहुत ज्यादा तेज दर्द हो रहा है तो उसमें यह बहुत अच्छा क के वाज़ेसे आपका कट जो है वो बड़ा हो गया है उसमें बहुत ज़ादा तेज दर्द होता है बहुत ब्लीडिंग हो रही है तो यह जो है गाव को बनने बहुत अच्छा काम करती है पाइल्ज के मस्य को जो है दीरे-दीरे आपको रोग देती हैं साथे साथ दोस्तों एक चीज और देखी गई हैं कि जिनको पाइल्स होती हैं या फिर फिसर की प्रॉब्लम होती हैं उनको जलन और खुजली भी बहुत ज्यादा होती हैं तो यह दवई जो हैं आपकी जलन और खुजली को भी सांथ करती हैं अगर कैपसुल जो होता है उसको खाना खाने से पहले लिया जाता है दोस्तों जब आप खाना खाते हैं तो उससे 20 मिनिट पहले आपको लिवकॉन कैपसुल लेना होता है और जब आप खाना खा लेते हैं उसके 20 मिनिट बाद आपको पाइमॉल कैपसुल लेना होता है यह इसके ले तो होता क्या है कि अब वो जड़ी बूटी जो है आपके लिए suitable है या नहीं है इसका जो है मैं confirmation नहीं बता सकता तो मेरा suggestion आपको यही रहेगा कि आपको जो है अगर यह tablet लेनी है या यह capsule आप लेना चाहते हैं दवाई लेना चाहते हैं तो एक बार आपको अपने doctor से जरूर consult करना चाहिए क्योंकि doctor क्या है आपकी पूरी body को जो एक्जामीन करते हैं उसके बाद जो आपको medicine करते हैं उनको पता रहता है कि यह medicine जो है इस बीमारी के अंदर जो है react करेगी इसके अंदर नहीं करेगी तो इसलिए अगर आप बीना सोचे समझे अगर कुछ medicine ले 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 हैं तो एक बाद doctor से जुरूर consult करिए उसके बाद आप इसे ले सकते हैं बले ही ऐरवेदिक हो लेकिन एक बाद जुरूर आपको doctor से मिलना चाहिए तो यह हैं दोस्तो पाइमोल लिवकॉन capsule अगर आप इसको purchase करना चाहते हैं तो Amazon की में निचे link दे रहा हूं आप जाके वा कमेंट करके जुरूर बताइए किस किस नहीं टेबलेट ली हैं मिलता हूंगा दोस्तों अगरे नए वीडियो में तब तक लिए जैहीं वंदे मात रहा हूं